अच्छा जी, Bidding strategy को हम लोग समझने की कोशिश कर रहे थे। तो Bidding strategies हमारी तीन तरह की होती हैं। स्ट्रेटजीज को मिक्स नहीं करना हम लोगों ने, स्ट्रेटजीज कोई और चीज़ होती हैं, मेथड्स कोई और चीज़ होते हैं, ठीक है, या बिडिंग मेथड कोई और चीज़ होती है। हाँ, मेथड कह लें और आप स्ट्रेटजीज कह लें, ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं, इनको आपस में आपने मिक्स नहीं करना। स्ट्रेटजी क्या होती है, हमारे पास तीन तरह की Bidding strategy है, ठीक है। एक हमारे पास है dynamic bid down only, एक हमारे पास है dynamic bid up and down, और एक है हमारे पास fix bidding. Dynamic bid down only का मतलब ये है कि अगर हम एक बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम नीश के अंदर वर्किंग कर रहे हैं तो उसमें हम अग्रेसिव हैं, उस नीश के अंदर हम अग्रेसिव हैं और अग्रेसिव होके हम हाई बिड कर रहे हैं, अग्रेसिव होके हम हाई बजट स्पेंड कर रहे हैं, हाई बिड कर रहे हैं ताकि हमारी कैंपेन टॉप पेज के ऊपर टॉप पोजीशन पे नजर आए, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे बहुत सारी पोजी-, हर पोजीशन के लिए Amazon की नज़रों में एक स्पेसिफिक बिड होती है। Amazon ने बैकएंड पे स्पेसिफिक किया हुआ है कि अगर किसी बंदे ने यहाँ पे आना है तो एक स्पेसिफिक बिड ये होगी, इस वाली पोजीशन के लिए स्पेसिफिक बिड ये है। तो क्यों हम लोग ज़्यादा बिड स्पेंड करें, क्यों हम लोग ज़्यादा बिड स्पेंड करें? हम एक नॉर्मल बिड के साथ भी अपने बायर को अपनी तरफ मुतारिफ करवा रहे हैं, टॉप पोजीशन पे आगे हुए हैं, टॉप पोजीशन पे आगे हुए हैं। अब हमारा एक कॉम्पिटिटर है, ये दो करके बैठा है, हम चार करके बैठते हैं तो क्या फायदा? ये दो करके बैठा है, हम चार करके बैठे हैं, क्या फायदा? हालांकि आमने सामने प्रोडक्ट नजर आ रही है, ठीक है। तो होगा ये, हम इस केस में dynamic bid down only कर देते हैं। इस केस में क्या होगा फिर कि जब भी बायर हमारी लिस्टिंग को क्लिक करने लगेगा ना, Amazon हमारी बिडिंग को डिक्रीज कर देगा, एक स्पेसिफिक लेवल तक डिक्रीज कर देगा। तो let's suppose Amazon हमारी बिडिंग को वन डॉलर या वन पॉइंट फाइव डॉलर डिक्रीज कर देता है, तो हमारे कितने स्पेंड हुए फिर? हमारे फिर यही टू, टू पॉइंट थ्री या टू पॉइंट फाइव डॉलर स्पेंड होंगे, जितना ये स्पेंड कर रहे हैं। एक्स्ट्रा जो बजट हमारा स्पेंड होना था वो नहीं हुआ, हमारा बजट बच गया, ठीक है, हमें नुकसान, ज्यादा नुकसान होने से बच गए हम, क्योंकि यहाँ पे कंफर्म थोड़ी ना कि जो भी क्लिक करे वो परचेज भी करे, या तो हंड्रेड परसेंट लोग परचेज भी करें तो हम कहें कि फिर ठीक है, फिर इतनी बिडिंग करना नजर में आता है, फायदे में आता है। लेकिन कुछ लोग परचेज कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे, तो हम क्यों इतनी ज्यादा बिडिंग करें? तो इस केस में हम लोग dynamic bid down only कर देते हैं और Amazon जब भी कोई बायर हमारी लिस्टिंग को क्लिक करने लगता है ना, हमारी बिडिंग को डिक्रीज कर देता है। रैंक डिक्रीज नहीं होता, एक्चुअल बिडिंग फोर ही होती है, और जब एक्चुअल बिड फोर ही होती है तो उससे हमारा हाईएस्ट रैंक बरकरार रहता है, लेकिन सिर्फ उस स्पेसिफिक क्लिक के लिए हमारी बिड डिक्रीज कर दी जाती है ताकि हमारा बजट ज़्यादा स्पेंड ना हो। ये है हमारी dynamic bid down only.
Dynamic bid up and down में ये होता है कि लेट्स सपोज हमारे पास दो कीवर्ड्स हैं, लेट्स सपोज हमारे पास दो कीवर्ड्स हैं और दोनों कीवर्ड्स हमने कैंपेन में ऐड किए हुए हैं। एक कीवर्ड के ऊपर हमने हाई बिडिंग की हुई है, एक कीवर्ड के ऊपर हमने लो बिडिंग की हुई है, और यहाँ पे स्ट्रेटेजी हमने क्या अप्लाई की हुई है, dynamic bid up and down की। इस पे ये है कि जिस कीवर्ड के ऊपर हमने हाई बिडिंग की हुई है उस कीवर्ड के ऊपर जैसे ही कोई बायर हमारी प्रोडक्ट की कैंपेन को क्लिक करने लगेगा, हमारी बिड डाउन हो जाएगी ताकि बजट ज़्यादा स्पेंड ना हो। और जो एक ऐसा कीवर्ड, दूसरा कीवर्ड जिसके ऊपर हमने लो बिडिंग की हुई है, अमेज़न क्या करेगा, हमारी उस कैंपेन के ऊपर, उस कीवर्ड के ऊपर हमारी कैंपेन को चलाने के लिए अमेज़न हमारी बिडिंग को हाई कर देगा बायर्स के लिए, ताकि वो बायर हमारी उस लिस्टिंग को देख सके, उसके ऊपर क्लिक कर सके और उसको परचेज कर सके। ये है मॉड्यूल हमारा dynamic bid up and down वाला। फिक्स बिडिंग में क्या होता है कि हम बता देते हैं कि भाई यही बिडिंग है, टू डॉलर ही बिड करनी है हमने, टू डॉलर से हमारी जहां भी कंपेन नजर आती है नजर आए, लेकिन इसमें आपने चेंजेस नहीं करनी। ये स्पेसिफिकली अगर कोई ऐसा कीवर्ड हो कि हमें पता हो, हमें फाइनलाइज हो कि हमारे कॉम्पिटिटर्स ने इतनी बिड की हुई है, लेट्स सपोज हमारे कॉम्पिटिटर ने 1.5 की हुई है, हम लोग 2 करके बैठ गए हैं, ना इससे ज़्यादा करे अमेज़न, ना इससे कम करे, ताकि हमारा रैंक मेंटेन रहे और इतनी बिड हमें कह लें कि ठीक है हमारे लिए, तो हम जाएंगे फिक्स बिडिंग के ऊपर। ठीक है, ये है हमारी तीन तरह की स्ट्रेटजीज बिडिंग की।
Okay sir.
सर ये जो इधर मेंशन है बाय अ मैक्सिमम ऑफ हंड्रेड परसेंट, इससे क्या मुराद है कि यानी हंड्रेड परसेंट से ज्यादा वो इंक्रीज नहीं करेगा,
We will raise your bid by maximum 100% in real time. 100% का मतलब ये है कि अगर आपने 1 बिड की हुई है तो वो 2 कर देगा, 2 की है तो वो 4 कर देगा। ठीक है, अगर आप हम्म इस, इससे ज्यादा जाएगा भी नहीं ना, 100% इंक्रीज कर दी, 1 को 2 कर दिया उसने, मतलब डबल कर दिया उसने, इससे ज्यादा उसने क्या जाना है।
यानी इससे आगे वो नहीं जाएगा।
ठीक है, जब वो कम करेगा तो इतने, इतने लेवल पे नहीं जाता, ज्यादा करने में वो 100% इंक्रीज कर देता है, कम करते हुए वो इतना नहीं डिक्रीज करता, वो 50% 60% डिक्रीज करता है, लेकिन 100% नहीं करेगा। वो ये नहीं करेगा अगर आपने 1 की हुई है तो वो 0 कर देगा, नहीं, वो 10%, 30%, 40% इस लेवल पर रहेगा।